मित्रों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 6 JANUARY 2021 से 12 JANUARY 2021 तक का समय कर्क राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले सात दिनों के दौरान कर्क राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा। इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले सात दिनों का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें। मित्रों, आने वाले सात दिनों के दौरान रोजमर्रा की गतिविधियों में इस राशि की गर्भवती महिलाओं को सावधानी बरतने की आवश्यकता है, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप अपने स्वास्थ्य के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो लापरवाही करने से आप बचने का प्रयास करें। वैसे अगर आपके धन संपत्ति की बात करें तो पैसों के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ नहीं देगा। मित्रों, आने वाले सात दिनों के दौरान अगर आप किसी भी व्यक्ति के साथ धन संपत्ति का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो लेन देन करने से पहले सामने वाले व्यक्ति के बारे में आपको सारी बातें पता करनी होगी। सारी बातें पता करने के बाद ही आप पैसों का आदान प्रदान करें, क्योंकि आने वाले समय के दौरान अगर आप धन संपत्ति के लेन देन में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक, जो भी दर्शक लघु व्यवसाय करते हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके कामकाज में, आपके कार्य क्षेत्र में आपको हानि का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन आने वाले समय के दौरान अपने कार्य क्षेत्र में, अपने कामकाज में आपको सावधानी बरतना होगा।
अगर आप चाहते हैं कि आपका कामकाज, आपका कार्य क्षेत्र बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार हो, तो आने वाले समय के दौरान आपको मेहनत बहुत ज़्यादा करना होगा। पहले के मुकाबले अगर आप ज़्यादा मेहनत करते हैं तो ज़्यादा परिश्रम के कारण आपका कामकाज सामान्य रहने के बावजूद बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले सात दिनों के दौरान किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर और शानदार होगा। मित्रों, आने वाले सात दिनों के दौरान अपने समय को बेहतर और शानदार बनाने के लिए आपको स्नान ध्यान करने के बाद नियमित रूप से हनुमान चालीसा का पाठ करना होगा। अगर आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को अगर आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।